Hello dear students, welcome to Navdeep sir physics class. आज अपने करते हैं फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स। तो अपने फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लिया था Rajasthan Board physics का। अब उसके अपने क्या करना है कि पीछे जो क्वेश्चन दिए हुए हैं बुक में वो सारे यानी कवर करने हैं अपने को लगभग। और उन क्वेश्चन में एक ख़ास बात ये है कि उसमें से काफ़ी क्वेश्चन ऐसे हैं जो डायरेक्ट अपने चैप्टर में नहीं आए हुए हैं, लेकिन अपने टॉपिक से क्या है रिलेटेड हैं वो। तो तभी अपने क्या करते हैं उन क्वेश्चंस को करते हैं। देखो जो मैंने नोट्स में नोट किए हुए हैं क्वेश्चन, वो वो वाले क्वेश्चंस हैं जो डायरेक्ट अपने चैप्टर में नहीं आए हुए, और जो डायरेक्ट आए हुए हैं वो मैं आपको सीधा बता दूँगा वो नोट्स में नहीं है। और एमसीक्यू पहले अपने एमसीक्यू क्वेश्चन करेंगे, फिर उसके बाद आज अपने वेरी शॉर्ट आंसर टाइप जो क्वेश्चन आते हैं एक एक लाइन वाले, वो क्वेश्चन इसमें अटैम्प्ट करेंगे। ठीक है, ये अपने दो करेंगे। फिर नेक्स्ट video में अपने क्या करेंगे, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है और या फिर प्रीवियस ईयर बोर्ड में आई हुई क्वेश्चन, उन सभी क्वेश्चंस को अपने कवर करते हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन स्टार्ट होता है, पहले मैं चौथा क्वेश्चन उठा रहा हूँ। ये जो क्वेश्चन है ये है MULTIPLE CHOICE QUESTION, यानी एमसीक्यू मतलब ऑप्शन वाले क्वेश्चन होते हैं जिसमें चार ऑप्शन दिए होते हैं आपको, वो वाले हैं ये। तो देखो इसमें क्या गिवन है आपको, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बुक में आया हुआ है, शायद सॉल्व्ड एग्जाम्पल में ऐसे दो क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक है, 1.9 और 1.10 नंबर एग्जाम्पल है शायद, वो इसमें आया हुआ है। तो देखो two point charges plus nine E and plus E are at a separation of 16 centimetre, यानी दो चार्ज आपको गिवन है प्लस नाइन ई और प्लस ई, और दोनों के बिटवीन डिस्टेंस 16 सेंटीमीटर है। Where on the line joining them another charge Q must put so it remains in equilibrium, मतलब कि इन दोनों को जो मिलाने वाली लाइन है उस लाइन पर अपने को एक क्या करना है, क्यू चार्ज रखना है। और वो क्यू चार्ज वो पूछ रहा है कि कहाँ पे रखें कि क्या हो जाए, ये जो सिस्टम है ये सारा क्या हो जाए, इक्विलिब्रियम में हो जाए। इक्विलिब्रियम में सिस्टम होने का मतलब क्या होता है कि जो चार्ज आपने प्लेस किया हुआ उस चार्ज पे जो लगने वाला नेट फोर्स है वो क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। तो इक्विलिब्रियम आपको याद रखना है भी वो कंडीशन जिसमें क्या हो जाता है, किसी भी ऑब्जेक्ट पर जो नेट फोर्स है वो ज़ीरो हो जाता है। तो अब देखो सॉल्व करते हैं। पहले तो इसका डायग्राम मैंने बना लिया कि दो चार्ज रख दिए प्लस नाइन ई और प्लस ई, बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या है, 16 सेंटीमीटर है। और मैंने यहाँ पे क्या किया, एक ओ पॉइंट ले लिया बीच में और यहाँ पे एक क्यू चार्ज प्लेस कर दिया। ये क्यू चार्ज है जो वो प्लस ई चार्ज से क्या है, एक्स डिस्टेंस पे है। और अगर मैं बात करूँ कि प्लस नाइन ई से कितनी डिस्टेंस पे है, तो ये 16 माइनस एक्स डिस्टेंस पे हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि टोटल 16 है, 16 में से एक्स ये होगी तो 16 माइनस एक्स ये हो जाएगी। अब देखो आपको कि given charge is plus nine E and plus E, distance sixteen centimetre है। हेयर इक्विलिब्रियम मीन्स, ये मैंने लिखा हुआ है कि इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है, net force on Q will be zero. Q पे जो नेट फोर्स लग रहा है वो जीरो हो जाएगा। अब देखो क्यू चार्ज है और क्यू चार्ज के आसपास दो अलग चार्ज पड़े हुए हैं, तो ये दोनों चार्जेस इस पे फोर्स लगाएंगे। अब देखो ये प्लस का है, ये भी प्लस का और ये भी प्लस का है, तो अब ये वाला प्लस इस प्लस पे रिपल्शन फोर्स लगाएगा और ये वाला भी इस पे क्या लगाएगा, रिपल्शन। मतलब दोनों चार्जेस इस क्यू चार्ज पे रिपल्शन फोर्स लगाएंगे। तो वो मैंने शो कर दिया। देखो कि अग जो ए वाला है वो इस पे रिपल्शन फोर्स इस साइड लगाएगा, तो ये पहले ए वाले की डायरेक्शन हो जाएगी, और बी वाला भी इस पर रिपल्शन फोर्स लगाएगा तो वो इसको इधर भेजने की ट्राई करेगा इस क्यू को, तो ये बी के कारण क्या हो जाएगा। तो देखो दोनों फोर्सेज की डायरेक्शन अपोजिट है, डायरेक्शन अपोजिट है और फोर्स को आपको टोटल को जीरो करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों फोर्सेज को इक्वल रख देना आप, तो तो क्या हो जाएगा, नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। तो अब देखो let Q charge is placed at x distance for plus E charge from plus E charge, then force on Q due to plus nine E charge, ये यानी ये प्लस नाइन ई चार्ज इस फोर्स इस क्यू चार्ज पे कितना फोर्स अप्लाई कर रहा है। तो देखो एफ ए मैंने फोर्स लिखा है K into nine E into Q upon sixteen minus X square, K Q one Q two upon R square वाले फॉर्मूले से। अब बिल्कुल सेम ऐसा क्या है कि force on Q due to plus E charge, यानी ये जो प्लस ई है ये कितना लगा रहा है, तो वो वाला फोर्स लिख दिया ऊपर, तो दोनों चार्जेस और बिटवीन जो डिस्टेंस है। अब क्या है कि देखो direction of both the forces is opposite and net force on Q will be zero, कि दोनों फोर्सेज की डायरेक्शन अपोजिट है और दोनों जो फोर्सेज हैं उनके कारण क्यू पे जो नेट फोर्स जीरो कब होगा, जब ये दोनों फोर्स क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के इक्वल रख दोगे आप, यानी कि जितना फोर्स इस साइड लग रहा है उतना ही फोर्स इस साइड लगे, ठीक है। तो नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे है। तो देखो इसको आगे तो कैलकुलेशन है, दोनों को इक्वल रखा, के क्यू ई के क्यू ई से कैंसिल हो गया और यहाँ पे बचा nine upon sixteen minus X की होल स्क्वायर अपॉन में इधर बचा वन अपॉन एक्स स्क्वायर। तो अब क्या करो आप, ये जो एक्स स्क्वायर पड़ा है इस एक्स स्क्वायर को यहाँ ऊपर ले आओ क्रॉस मल्टीप्लाई करके, और इस नाइन को कहाँ ले जाओ, इस एक्स स्क्वायर की जगह पे ले जाओ। तो वही चीज़ मैंने किया है, एक्स स्क्वायर को ऊपर ले आए और अपॉन में सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर पड़ा ही और इधर वन अपॉन नाइन हो गया। अब क्या किया, दोनों तरफ अंडर रूट ले लिया। यहाँ पे आप लिख देना टेकिंग रूट बोथ साइड्स, दोनों साइड क्या करोगे आप अंडर रूट ले लोगे। तो जब यहाँ पे आप अंडर रूट लोगे तो यहाँ आएगा X upon sixteen minus X, और जब आप इसका अंडर रूट लोगे तो ये वन अपॉन थ्री आ जाएगा। अब थ्री और इसको क्या करो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो three x is equal to sixteen minus X और four x is equal to sixteen आ जाएगा, इसी एक्स इधर आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स इज इक्वल टू आपके पास फोर सेंटीमीटर आ जाएगा।
यानी कि जो है एक्स डिस्टेंस मानी थी आपने, वो डिस्टेंस थी प्लस ई चार्ज से। तो प्लस ई चार्ज से तो ये वाला जो चार्ज है फोर सेंटीमीटर डिस्टेंस पे है। और अगर आपसे प्लस नाइन ई से पूछें तो आप सिक्सटीन में से इस फोर को क्या कर दो, माइनस कर दो, तो आपके पास क्या आ जाएगा, ट्वेल्व सेंटीमीटर इसकी डिस्टेंस आ जाएगी। और यही इसमें आंसर दिया हुआ है जो आपके चार ऑप्शन है कि प्लस नाइन ई चार्ज से ये कितनी डिस्टेंस पे है, ट्वेल्व सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे है। ठीक है, तो इस टाइप से आप क्या कर सकते हो, इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर जो आता है फिफ्थ क्वेश्चन। देखो फिफ्थ क्वेश्चन क्या है कि two identical spheres having unequal and opposite charges, कि दो आपके पास आइडेंटिकल मतलब सेम स्फीयर्स है, बिल्कुल रेडियस वगैरह सब कुछ ए टू जेड सेम है, और हैविंग अनइक्वल, दोनों पे अनइक्वल चार्ज है। अब अपने को पता नहीं भी कितना है, लेकिन है दोनों पे अनइक्वल, मतलब एक पे दो कुलाम है, दूसरे पे क्या हो सकता है तीन कुलाम, पाँच कुलाम, दो नहीं होगा, उसके अलावा कुछ भी होगा। और एंड अपोजिट है भी अपोजिट, मतलब एक पे प्लस और दूसरे पे क्या है माइनस है। चार्जेस आर 90 सेंटीमीटर अपार्ट, यानी कि ये जो दोनों स्फीयर्स हैं 90 सेंटीमीटर दूर एक दूसरे से प्लेस किए हुए हैं। They are now made to contact. अब उन दोनों स्फीयर्स को आप क्या करते हो, जो एक पे प्लस है एक पे माइनस, कॉन्टैक्ट में लाते हो। तो कॉन्टैक्ट में लाते हो and then again separated by the same distance. Contact में ला के और फिर क्या कर देते हो, जितनी डिस्टेंस पे वो पहले प्लेस किए हुए थे उतनी डिस्टेंस पे दोबारा उनको प्लेस कर देते हो। Now they repel each other by a force of point zero two five newton, कि अब उनके बीच क्या होता है, जो फोर्स अप्लाई होता है वो point zero two five newton का फोर्स अप्लाई होने लग जाता है। तो find the final charge on each sphere is, यानी कि हर एक स्फीयर पे आप फाइनल चार्ज निकालो। तो अब देखो कि अगर मैं आपको कहूँ कि दो स्फीयर, स्टार्टिंग से क्वेश्चन को देखते हैं और उसी के अकॉर्डिंग अपने चलते हैं आगे। तो देखो दो स्फीयर है, दोनों पे अनइक्वल चार्ज है, तो कुछ भी हो सकता है, दो कंडीशंस हो सकते हैं, या तो उस पर नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होगा और या उस पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होगा। मैं अपने ऐसे मान लेते हैं भी उस पर पाँच कुलाम का तो क्या है पॉजिटिव चार्ज है, और माइनस वन कुलाम का क्या है उस पर नेगेटिव चार्ज है। तो अब देखो उस पर क्या हो जाएगा, अगर पाँच कुलाम का प्लस है और माइनस वन है यहाँ पे जो नेगेटिव वाला है, अब उनको आपने क्या किया कॉन्टैक्ट में लाए। तो जब आप दो कंडक्टर्स को कॉन्टैक्ट में लाते हो तो आपको पता है वहाँ पे जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो कंडक्शन मेथड से हो रहा होता है, और कंडक्शन मेथड में दोनों पर क्या आता है सेम चार्ज आता है, मतलब एक स्फीयर पे प्लस आ रहा है तो दूसरे पर भी क्या आएगा प्लस आएगा। तो देखो जब आप कॉन्टैक्ट में लाओगे इन दोनों को, तो मान लो ये फाइव था और ये माइनस वन, तो नेट चार्ज इन पे क्या हो जाएगा, मतलब टोटल तो फाइव माइनस वन यानी फोर कुलाम हो जाएगा। अब ये वाला फोर कुलाम क्या होगा, ये दोनों स्फीयर्स बिल्कुल सेम है तो दोनों पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो यानी दो कुलाम इस पे आ जाएगा और दो कुलाम इस पे आ जाएगा, ठीक है। ये वाली प्रोसेस यहाँ पे होगी, यानी कंडक्शन मेथड से चार्ज ट्रांसफर हो जाएगा एक स्फीयर से दूसरे स्फीयर में, जिस पे ज़्यादा उससे क्या चला जाएगा, कम चार्ज वाले स्फीयर, कम चार्ज है जिस पे उसमें ट्रांसफर हो जाएगा चार्ज। तो वही चीज़ यहाँ पे देखो, अपने को पहले वाली कंडीशन नहीं पता लेकिन बाद वाली कंडीशन पता है भी जब आपने कॉन्टैक्ट में ला के उनको दोबारा उसी डिस्टेंस पे रखा है तब क्या उनके बीच point zero two five newton का फोर्स वर्क कर रहा है। और आपको पता है कि जब आपने कांटेक्ट में ला के दोबारा उसी सेपरेशन पे रख रहे हो तो उन पे चार्ज है वो सेम आ रहा है, मतलब एक पे प्लस टू है तो दूसरे पे भी प्लस टू कुलाम का चार्ज आ रहा है। तो वो देखो लिखा है कि before contact we did not about the charge on both spheres but after contact charge on both sphere is same, यानी दोनों स्फीयर पर जो चार्ज होगा वो क्या होगा, सेम होगा। तो मैंने मान लिया कि दो स्फीयर है, दोनों पे plus Q plus Q charge है, आप यहाँ पे माइनस भी मान सकते हो, वो कोई ज़रूरी नहीं है। और बीच की जो डिस्टेंस है 19 सेंटीमीटर है और 90 सेंटीमीटर और जो फोर्स है वो point zero two five newton है, वो शो कर दिया। तो अब देखो let charge on each sphere is plus Q, distance between sphere is 90 centimetre या फिर पॉइंट नाइन मीटर, ये आर के इक्वल हो जाएगा और फोर्स आपको दिया हुआ है तो फोर्स वाला फॉर्मूला लगाओ, कूलम्स लॉ। तो क्या होता है, F is equal to K Q one Q two upon R square, तो ये हो जाएगा K Q square upon R square. अब फोर्स की जगह जिस जिसकी वैल्यू आपको पता है वो वैल्यू पुट कर दो, तो के की वैल्यू क्यू स्क्वायर अपने को नहीं पता, फाइंड करना है, अपॉन में point nine into point nine. अब नेक्स्ट देखो यहाँ से अपने क्या करते हैं, क्यू स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ये इधर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो point zero two five into point zero nine point zero nine upon में नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। तो क्यू स्क्वायर की वैल्यू देखो, पॉइंट हटाओगे तो देखो पॉइंट यहाँ से हटाओगे तो तीन जीरो इसकी, एक जीरो इसकी और एक जीरो इसकी, यानी टेन की पावर फाइव आ जाएगा नीचे टोटल। और ऊपर क्या होगा, twenty five into nine into nine upon में नाइन इंटू टेन की पावर नाइन इंटू टेन की पावर फाइव। तो यहाँ नाइन से एक नाइन कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, देखो ये टेन की पावर फोर्टीन बनेगा और ऊपर जाके माइनस फोर्टीन हो जाएगा, और ये बनेगा ट्वेंटी फाइव इंटू नाइन। अब आप ये क्यू स्क्वायर की वैल्यू है तो क्यू की वैल्यू निकालने के लिए अपने क्या करेंगे, इसका अंडर रूट ले लेंगे, तो ट्वेंटी फाइव का फाइव आ जाएगा, नाइन का थ्री आ जाएगा और टेन की पावर माइनस फोर्टीन का टेन की पावर माइनस सेवन यानी हाफ हो जाएगी। तो ये फिफ्टी, फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस सेवन कूलम्ब आ गया। अब इसको थोड़ा सा अरेंज करते हैं अपने आंसर के अकॉर्डिंग, क्योंकि आंसर जो आपसे पूछा हुआ है वो म्यू कुलाम में आपसे पूछा हुआ है। तो म्यू कुलाम में इसको चेंज करने के लिए क्या करते हैं अपने, इसको 15 को 1.5 कर देते हैं और इसको 10 की पावर माइनस सिक्स हो जाएगा ऑटोमेटिक ये। तो ये 1.5 म्यू कुलाम इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी एक नया क्वेश्चन है। For an electron and proton kept in same uniform electric field, कि एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन है, दोनों को सेम electric field यानी ई में रखा हुआ है, then the ratio of their acceleration is, कि उन दोनों के जो एक्सेलरेशन का रेशो होगा वो आपको क्या करना है, फाइंड करना है। तो देखो कैसे करोगे क्वेश्चन, सॉल्यूशन देखो, because charge on electron on proton is same, ठीक है, चार्ज इन पे क्या होता है, सेम होता है, तो चार्ज सेम होता है तो आपको पता है जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो चार्ज और electric field पे वर्क करता है, F is equal to Q E. तो देखो चार्ज दोनों पे सेम है और electric field भी दोनों के लिए सेम है, तो जो फोर्स होगा दोनों पे क्या होगा, सेम लगेगा। और उसकी वैल्यू अपने देखो लिखते हैं कि force acting on electron on proton is F is equal to Q E, और क्यू की वैल्यू दोनों के लिए स्मॉल ई होती है, तो स्मॉल ई आप प्लेस करोगे तो ये आपके पास फोर्स की वैल्यू आ जाएगी। अब देखो आपको एक्सेलरेशन निकालना है, तो देखो फोर्स से एक्सेलरेशन आता है, कोई फॉर्मूला है फोर्स और एक्सेलरेशन का, तो अपने जानते हैं कि जो न्यूटन वाली मैकेनिक्स अपने पढ़ी थी, न्यूटोनियन मैकेनिक्स, उसमें जो न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन थे उसमें एक फॉर्मूला आया था फोर्स का, force is equal to mass into में acceleration, F is equal to M A. तो वो वाला फॉर्मूला आप यहाँ पे यूज करोगे। तो देखो क्या करते हैं, अपने दोनों कंडीशन मानते हैं इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन वाली, कि let mass of electron is M E and acceleration क्या है इलेक्ट्रॉन का, ए ई है, ठीक है। And then force acting acting on electron is, कि अगर मास इतना है एक्सेलरेशन इतना है तो फोर्स क्या होता है, F is equal to M A होता है। अब नेक्स्ट है let mass of proton is M P and acceleration is A P. ये एम पी पी किसके लिए लगाया है, प्रोटॉन के लिए, तो इस पे जो फोर्स लगेगा एम ए फोर्स इस पे लगेगा, तो M P A P force इस पे आ जाएगा। अब देखो लेकिन आप फोर्स लिख रहे हो F is equal to E E दोनों पे, तो मतलब ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स क्या है, सेम है। तो अपने क्या करेंगे, दोनों कंडीशन में लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, इन दोनों को इक्वल करोगे, आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, एक्सेलरेशन की, तो यहाँ से एक्सेलरेशन की वैल्यू निकाल लोगे, ये एम ई इसके अपॉन में चला जाएगा, बिल्कुल सेम वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, ये एम पी यहाँ पे अपॉन में आ जाएगा। अब आपसे पूछा हुआ है कि दोनों एक्सेलरेशन का रेशो, तो रेशो के लिए क्या करोगे, इक्वेशन फोर और फाइव को डिवाइड कर दोगे, तो डिवाइड करोगे तो ए ई अपॉन ए पी, तो यहाँ small E capital E small E capital E से कैंसिल, ये वाला एम पी ऊपर चला जाएगा और ये वाला एम ई कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, तो आपके पास M P upon M E के इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा दिमाग लगाने वाले क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट देखो नाइन्थ क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल देखो क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा लग रहा है लेकिन आंसर एक लाइन में आ रहा है कि four equal and same charges are placed on the four vertices of a square. एक स्क्वायर है, उसके फोर वर्टिसेस हैं ए बी सी डी, और यहाँ पे इक्वल चार्ज प्लेस किए हुए हैं, मान लिया अभी प्लस क्यू चार्ज यहाँ पे प्लेस किए हुए हैं। प्लस क्यू अपने तभी लेते हैं क्योंकि प्लस क्यू से थोड़ी कैलकुलेशन आसान रहती है, डायरेक्शन वगैरह आसान आसानी से क्या आप फाइंड कर सकते हो ईजिली।
तो if the field intensity due to any of the charge at the centre is E, मतलब कि इनमें से कोई एक चार्ज के कारण इसके सेंटर पे जो electric field intensity है, फील्ड इंटेंसिटी मतलब ई की जो वैल्यू है, electric field intensity की वैल्यू है, वो कितनी गिवन है आपको, ई गिवन है। तो ई गिवन है तो then the net electric field intensity at the centre of the sphere, मतलब एक के कारण इंटेंसिटी ई है तो इन चारों के कारण आपको यहाँ पे नेट इंटेंसिटी निकालनी है। तो इंटेंसिटी नेट निकालने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, देखो इंटेंसिटी एक चार्ज, एक चार्ज आपने क्या लिया हुआ प्लस क्यू, तो इसके कारण ई है तो बाकी सारों के कारण भी क्या होगी, ई होगी, क्योंकि बाकी सारे चार्ज भी क्या है, सेम है। तो अब अपने को ओनली इंटेंसिटी की डायरेक्शन फाइंड करनी है। डायरेक्शन फाइंड करके अगर प्लस माइनस कुछ करना हुआ तो वो कर देंगे। तो देखो डायरेक्शन इस सेंटर पे अगर बात करूँ तो डायरेक्शन फाइंड करने के लिए आप क्या करते हो, हमेशा आपको बताया यहाँ पे टेस्ट चार्ज क्यू जीरो रखोगे, ठीक है, क्यू जीरो यहाँ पे क्या रखोगे, टेस्ट चार्ज प्लेस करोगे। अब देखो ये वाला जो प्लस क्यू चार्ज है, इस क्यू जीरो चार्ज पे फोर्स किस साइड लगाएगा, रिपल्सन फोर्स लगाएगा, तो ये इसके कारण फोर्स की डायरेक्शन है, तो यही क्या हो जाएगी, इंटेंसिटी की डायरेक्शन। अब इस चार्ज के लिए बात करूँ तो ये भी इसको रिपेल करेगा, तो इसके कारण इंटेंसिटी इस डायरेक्शन में, इस फोर्स के कारण इंटेंसिटी इस डायरेक्शन में, और इस फोर्स के कारण इंटेंसिटी इस डायरेक्शन में आ जाएगी। तो अब देखो ये वाली इंटेंसिटी और ये वाली इंटेंसिटी वैल्यू सेम है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में है, तो नेट वैल्यू जीरो। ये वाली इंटेंसिटी और ये वाली भी क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में, और वैल्यू दोनों की सेम है तो जीरो। तो according to the diagram net electric field क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा सेंटर पे, क्योंकि दोनों चारों चार्ज सेम है तो सेम के कारण क्या हो जाएगा, जो फोर्स की डायरेक्शन है वो अपोजिट हो जाएगी। अब नेक्स्ट देखो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन कि टू इक्वल, दो इक्वल चार्ज है, मतलब टू कुलाम और टू कुलाम, लेकिन अपोजिट है, मतलब एक प्लस का और एक क्या है, माइनस का है। अनलाइक आपकी बुक में अनलाइक वर्ड दिया हुआ, अनलाइक का मतलब अपोजिट होता है और लाइक का मतलब सेम होता है, ठीक है। Charged objects are kept at some distance apart with a force F, यानी कि दो आपने इक्वल चार्ज प्लेस कर रखे हैं और उनके बीच जो फोर्स है वो एफ वर्क कर रहा है। If 75% charge of one of them is somehow transferred to the other, मतलब एक स्फीयर का आप क्या करते हो कि दो, सॉरी, एक ऑब्जेक्ट का आप चार्ज का 75% जो पार्ट है उसको दूसरे को क्या कर देते हो, ट्रांसफर कर देते हो। तो अब उनके बीच पूछ रहा है भी फोर्स कितना आएगा। तो देखो क्या कंडीशंस है यहाँ पे कि आपके पास दो ऑब्जेक्ट्स हैं, दोनों पे सेम चार्ज है और दोनों पर क्या है, अपोजिट है, मतलब सेम तो है, एक पे पॉजिटिव है दूसरे पे नेगेटिव। अब एक का आप क्या करते हो, 75% चार्ज दूसरे पे ट्रांसफर कर देते हो। तो देखो पहली कंडीशन में तो आपको कहा है कि फोर्स की वैल्यू एफ है, तो दूसरी कंडीशन में वैल्यू निकालो जब आपने चार्ज ट्रांसफर कर दिया।
तो देखो यहाँ पे परसेंटेज आ रहा है तो परसेंटेज वाले को आसान तरीके से समझने के लिए मैंने यहाँ पे प्लस हंड्रेड कूलम चार्ज ले लिया और एक पे माइनस हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज हंड्रेड से रिलेटेड होता है तो अपनी इच्छा अनुसार मैंने मान लिया कि इसको प्लस हंड्रेड और इसको माइनस। आप यहाँ पे चाहे कोई भी चार्ज रखो, आपको भी नहीं सर हमें तो ट्वेंटी लेना और ये माइनस ट्वेंटी लेना तो वो ले लो, आंसर हर एक चार्ज से सेम आएगा। आपको सर यहाँ तो हमें प्लस क्यू लेना और यहाँ माइनस क्यू लेना है, रख लो। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस प्लस क्यू का आपको क्या करना पड़ेगा, सेवेंटी फाइव परसेंट निकालना पड़ेगा, फिर चार्ज जोड़ना पड़ेगा, तो वो काफ़ी लंबा मेथड हो जाएगा। तो इसको आसान मेथड से करने के लिए जब अपने को परसेंटेज दिया हुआ है तो अपनी तरफ से मान लेते हैं कि एक पे प्लस हंड्रेड कूलम चार्ज और एक पे माइनस हंड्रेड कूलम चार्ज है। तो देखो क्या होगा, two charges are of hundred coulomb and nature is opposite. आपने लेट यहाँ पे दो चार्ज मान लिए, let two charges of hundred coulomb and nature क्या उनकी अपोजिट है। Then the force between the charges, ये फोर्स आपको गिवन है कि एफ है, तो एफ की वैल्यू देखो क्या होगी कि K Q one Q two upon R square. अब आर की वैल्यू नहीं पता तो इसको ऐसे ही पड़ा रहने दो, तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड ऊपर आ जाएगा। अब नेक्स्ट देखो, जब आप चार्ज ट्रांसफर करोगे, मतलब इसका सेवेंटी परसेंट चार्ज कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव कूलम हो जाएगा। तो इसका जो सेवेंटी फाइव कूलम होगा वो प्लस का चार्ज होगा। अब ये वाला प्लस चार्ज जब आप इस माइनस को दोगे तो ये इस माइनस में क्या कर देगा, माइनस चार्ज को थोड़ा सा कैंसिल करेगा। तो देखो कैंसिल कैसे करेगा, यहाँ से प्लस सेवेंटी फाइव आपने निकाल लिया तो यहाँ पे रिमेनिंग कितना रहा, रिमेनिंग आपके पास रहा ट्वेंटी फाइव कूलम। तो ये तो फर्स्ट स्पीड लिख दिया। अब इस सेवेंटी फाइव को इस हंड्रेड कूलम में लेके गए तो माइनस का हंड्रेड और प्लस का सेवेंटी फाइव है, तो इस पे कितना रिमेनिंग रह जाएगा, माइनस का ट्वेंटी फाइव कूलम इस पे रिमेनिंग रह जाएगा। मतलब आप दोनों चार, दोनों जो ऑब्जेक्ट हैं आपके उन पे जो नया चार्ज है वो कितना आ जाएगा, प्लस ट्वेंटी फाइव कूलम और माइनस ट्वेंटी फाइव कूलम। तो चार्ज आ गए, तो आप फोर्स क्या है कि let seventy five percent of hundred coulomb charge is transfer to minus hundred coulomb, then after transfer charge on first, first पे क्या है ट्वेंटी फाइव, चार्ज ऑन सेकंड क्या है माइनस ट्वेंटी फाइव। तो आप फोर्स को अपने एफ डैश एज्यूम कर लिया, भाई एफ डैश है मान लो, तो एफ डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी K Q one Q two upon R square, ये हो जाएगी। अब क्या करोगे आप, दोनों फोर्स की वैल्यू आ गई, दोनों को क्या कर दो डिवाइड कर दो, इक्वेशन टू अपॉन वन कर दो। तो के से के कैंसिल, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, ये ऊपर ही पड़ा रहेगा, ये नीचे पड़ा रहेगा, क्योंकि अपॉन वाली जो क्वांटिटी होती है वो जाती होती है ऊपर, ठीक है। तो अब ट्वेंटी फाइव ऊपर आ जाएगा, twenty five into twenty five और अपॉन में हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो ये वन अपॉन सिक्सटीन, या एफ डैश की वैल्यू निकालो तो इसको एफ को क्या कर दो इधर मल्टीप्लाई कर दो यहाँ वन के साथ, तो ये एफ अपॉन सिक्सटीन ये आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आपके थे एम सी क्यू यानी छोटे क्वेश्चन जो ऑप्शन वाले क्वेश्चन थे। अब नेक्स्ट आते हैं very short answer type question. तो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में आपको क्वेश्चन सारी करने हैं।
क्वेश्चन क्या करने हैं, सारी करने हैं। बुक में जो क्वेश्चन दिए हुए हैं वो भी आपको करने हैं। आपको ओनली वो क्वेश्चन करवा रहा हूँ जो थोड़े हार्ड पड़ते हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर थ्री स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट और सेकंड आप कर लेना कि the force exerted by one charge on another is F, कि एक जो एक चार्ज है वो दूसरे चार्ज पे फोर्स कितना लगा रहा है, एफ लगा रहा है। तो दो चार्ज मान लीजिए, एक क्यू वन एक क्यू टू है, और ये क्यू वन इस क्यू टू पे क्या कर रहा है, फोर्स लगा रहा है एफ, ठीक है। In presence of third charge, एक थर्ड चार्ज और पड़ा है, अदर चार्ज पड़ा है यहाँ पे मान लिया। What will be the force on second charge by the first charge, यानी कि जो क्या होगा कि ये वाला जो चार्ज है, यहाँ पे एक चार्ज पड़ा है, अब बताओ कि इस चार्ज के यहाँ पड़े होने से कि यहाँ पे कितना फोर्स काम करेगा, कि अदर चार्ज यहाँ पे प्रेजेंट हो गया तो अदर चार्ज की प्रेजेंस में ये वाला फोर्स कितना होगा जो आपको एफ दिया हुआ है। तो अब देखो, because force acting between charges depends upon the value of charge, distance and medium. तो आपको पता है कि दो चार्जेस के बिटवीन फोर्स या तो चार्ज की वैल्यू पर डिपेंड करता है क्यू वन क्यू टू पे, या बीच की डिस्टेंस पे, या मीडियम पे डिपेंड करता है। तो ये तीन चीज़ें बताओ यहाँ पे चेंज हो रही हैं क्या? दोनों चार्जेस वही पड़े हैं, अदर चार्ज पड़ा हो चाहे ना पड़ा हो उससे अपने को कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फोर्स तो इन दो के बीच ही कैलकुलेट करना है, तो दोनों के बीच जो चार्ज है उसकी वैल्यू चेंज नहीं हुई, डिस्टेंस उतनी ही पड़ी है, मीडियम वही पड़ा है। तो अपने क्या कह सकते हैं कि जो अदर चार्ज की प्रेजेंस है वो इन दो चार्जेस के बिटवीन फोर्स को क्या कर सकती है, कोई भी उस पर इफेक्ट नहीं डालेगी, तो उस पर जो फोर्स है वो क्या लगा लगेगा, बिल्कुल सेम ही लगेगा। मतलब आप क्या करो, इसके आसपास चाहे आप पचास चार्ज रख दो और यहाँ पे ये वाला चार्ज रख दो, ये वाला रख दो, ये वाला रख दो, ऐसे इस इन दोनों चार्जेस के बिटवीन जो फोर्स वर्क करेगा उसकी वैल्यू उतनी ही रहेगी, इन चार्जेस पे डिपेंड नहीं करती। हाँ, किसी एक पर्टिकुलर चार्ज पे आप कहो भी इस पे टोटल फोर्स कितना लग रहा है इन सारे चार्जेस के कारण, तो वैल्यू क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है। लेकिन अगर कोई भी आपको कह दें भी इन दो चार्जेस के बिटवीन फोर्स क्या होगा, तो वो फोर्स तो वही होगा जो पहले लग रहा है। तो वही चीज़ यहाँ पे मैंने आंसर में लिखी हुई है। अब नेक्स्ट देखो, फोर्थ क्वेश्चन आता है आपके पास। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, If the dielectric constant of a medium is unity, then what is its absolute permittivity या permittivity of medium? यहाँ पे एक नया वर्ड है एब्सोल्यूट परमिटिविटी, उसको मैंने डिफाइन कर दिया। ये क्या होता है, परमिटिविटी ऑफ एनी मीडियम होता है, ठीक है। तो एब्सोल्यूट परमिटिविटी से आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये मीडियम की परमिटिविटी आपको दी होती है। तो देखो कि एक अपने को मीडियम दिया हुआ है, उसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना, यूनिटी, यूनिटी मतलब वन है, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है, उसकी एब्सोल्यूट परमिटिविटी मतलब उसकी मीडियम की परमिटिविटी निकालनी है। तो आपको पता है कि एप्सिलॉन आर क्या होता है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है, वो वन गिवन है।
फाइंड अपने को एप्सिलॉन मीडियम करना है। तो आपको पता है epsilon r is equal to epsilon medium upon epsilon naught होता है। तो एप्सिलॉन आर की वैल्यू यहाँ पे गिवन है वन, तो उसकी वैल्यू वन पुट करोगे, यहाँ पे यहाँ वन रख दोगे तो वन रखोगे तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई जब आप करोगे तो epsilon m is equal to epsilon naught, मतलब जो एप्सिलॉन नॉट होता है वही होता है। तो आपको पता है कि एयर के लिए क्या होता है, जो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वो वन होता है, तो एयर के लिए जो परमिटिविटी है उसकी वैल्यू यही होती है, मतलब एप्सिलॉन नॉट के इक्वल ही आ गई, मतलब एयर मीडियम दिया हुआ आपको, ये भी आप बता सकते हो। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि for two point charges Q one and Q two product, दो आपको चार्ज गिवन है, दोनों का जो प्रोडक्ट है मतलब मल्टीप्लाई है वो जीरो से लेस देन है, ठीक है। Then what is the nature of force between them, तो इन दोनों चार्जेस के बिटवीन जो फोर्स लगेगा उसकी नेचर कैसी होगी, नेचर का मतलब भी अट्रैक्शन का लगेगा या रिपल्शन का फोर्स वर्क करेगा इन दोनों के बीच। तो देखो क्योंकि आपको गिवन है कि Q1 Q2 less than zero है, मतलब दोनों चार्जेस का multiply less than zero, less than zero का मतलब दोनों चार्जेस का मल्टीप्लाई क्या है, नेगेटिव है। तो दोनों का मल्टीप्लाई नेगेटिव, दो क्वांटिटीज का मल्टीप्लाई नेगेटिव कब होता है कि यहाँ पे दो कंडीशंस पॉसिबल हैं, या तो Q1 negative और एक पॉजिटिव। आपको पता है कि नेगेटिव और पॉजिटिव क्वांटिटी का मल्टीप्लाई ही क्या होता है, आंसर नेगेटिव आता है। अगर यहाँ पे प्लस प्लस हो फिर भी प्लस आएगा, और यहाँ पे माइनस माइनस हो फिर भी यहाँ पे प्लस आएगा, और एक जब नेगेटिव होगा दूसरा पॉजिटिव, फिर ही मल्टीप्लाई इन दोनों का क्या आ जाएगा आपके पास, नेगेटिव आएगा। तो देखो वही कंडीशन लिखी है कि Q1 negative हो सकता है या Q2 positive, या फिर Q1 positive और Q2 negative. तो ये दो कंडीशन ही पॉसिबल हैं जब क्या हो सकता है, दोनों का मल्टीप्लाई जीरो से लेस देन हो सकता है। तो अब देखो दोनों ही कंडीशन में जो चार्ज हैं वो अपोजिट नेचर के आ रहे हैं। तो देखो it is clear that the value of Q one Q two is negative when both the charges are opposite in nature, यानी अब नेचर में क्या दोनों अपोजिट हैं, और आपको पता है कि अपोजिट चार्जेस के बिटवीन कौन सा फोर्स वर्क करता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहाँ पे क्या करेगा, वर्क करेगा। अब सिक्स्थ क्वेश्चन देखो, सिक्स्थ क्वेश्चन में आपको बिल्कुल सेम फिफ्थ क्वेश्चन जैसा दिया हुआ है, इसको बुक में पढ़ना कि दो चार्जेस हैं, ऊपर तो क्या था Q1 Q2 दोनों का मल्टीप्लाई लेस देन जीरो था, अब इसमें आपको दे दिया अभी ग्रेटर देन जीरो है, तो इसका मतलब ग्रेटर देन जीरो है तो Q1 Q2 का मल्टीप्लाई पॉजिटिव, और Q1 Q2 का मल्टीप्लाई पॉजिटिव कब आता है, या तो दोनों ही नेगेटिव हो, दोनों नेगेटिव हो, दोनों नेगेटिव का मल्टीप्लाई क्या आएगा आपके पास, पॉजिटिव आएगा, या फिर दोनों ही पॉजिटिव हो। मतलब जब आपका चार्ज क्या होंगे, सेम होंगे, तभी क्या होगा, उनका जो मल्टीप्लाई है वो पॉजिटिव आएगा। तो सेम चार्जेस के बिटवीन फोर्स ऑफ रिपल्सन लगता है। यानी फिफ्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन सेम है, बस थोड़ा सा डिफरेंस दिया हुआ है, एक आपको एक्सप्लेन कर दिया फिफ्थ मैंने, सिक्स्थ आप बुक में पढ़ के और इसको देख लेना, हिंट इसका दिया हुआ है मैंने यहाँ पे, ठीक है। सेवन्थ क्वेश्चन देखो, कि what is the force acting on a electric charge placed in electric field E, कि कोई चार्ज है वो एक ELECTRIC FIELD E में प्लेस किया हो तो उस पर फोर्स कितना लगता है, तो आपको पता है F is equal to Q E force लगता होता है उस पर। नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन कि what is the effect of speed of a charge particle and its charge and mass. तो ये मैंने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जब आपको टॉपिक इस चैप्टर में करवाया था तो उसमें ये क्लियर बताया था कि जो चार्ज की वैल्यू होती है वो स्पीड या वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करती। चार्ज जितनी रेस्ट में चार्ज पड़ा वो उसकी वैल्यू उतनी वेलोसिटी में चार्ज में होगी, मतलब कि चार्ज होता है वो वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता। लेकिन जो मास होता है पार्टिकल का वो क्या होता है कि वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, और जैसे जैसे वेलोसिटी इंक्रीज होती है मास की वैल्यू क्या होती जाती है इंक्रीज। ये आइंस्टीन ने बताया था, जिसको अपने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी बोल देते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी है कि there is no change in the value of charge due to speed या velocity, but mass of particle will increase with increase in speed. ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। अब देखो नाइन्थ क्वेश्चन आपको क्या गिवन है कि what is the magnitude of intensity of electric field that can balance the weight of an electron. कि इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट आपको फाइंड क्या करना है, magnitude of intensity of electric field, मतलब ई की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। ओनली मैग्नीट्यूड फाइंड करना, मतलब डायरेक्शन वगैरह नहीं बतानी, ई की वैल्यू फाइंड करनी है कि वो कितनी ई, ई की वैल्यू हो जिस पे क्या आ जाए कि ये एक इलेक्ट्रॉन के वेट को क्या कर सके, बैलेंस कर सके। ठीक है ना। तो क्या होगा कि मान लिया अपने को एक यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD है। यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD क्या होता है कि दो प्लेट्स के बिटवीन एक पे क्या हो प्लस चार्ज और एक पे माइनस, तो इनके बीच प्लस टू माइनस एक ELECTRIC FIELD जनरेट हो जाता है जिसे अपने यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD बोल देते हैं। तो वो ELECTRIC FIELD ले लिया। अब यहाँ पे इसके बीच में क्या रख दिया, दोनों प्लेट्स के बिटवीन एक इलेक्ट्रॉन प्लेस कर दिया ये वाला। ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रखा हुआ है। अब ये कह रहा है कि ये वाला जो ELECTRIC FIELD है वो इस इलेक्ट्रॉन को बैलेंस कर दे। बैलेंस करने का मतलब भी जिस जगह पे ये इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ उसी जगह पे पड़ा रहे, इस पे कोई फोर्स ये ना अप्लाई करे। वेट को बैलेंस करने का मतलब भी जहाँ पे आपने इलेक्ट्रॉन रख दिया वहीं पे पड़ा रहे, वहाँ से वो बिल्कुल ना हिले, मतलब जिस कंडीशन में पड़ा है वहीं पड़ा रहे। तो अब देखो अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रखा हुआ है तो इस इलेक्ट्रॉन पर दो फोर्स वर्क करते हैं। एक फोर्स तो यहाँ पे लिखा हुआ एफ ई, ये इलेक्ट्रिक फोर्स होता है और इसकी डायरेक्शन क्या होती है इलेक्ट्रॉन के लिए, ई वेक्टर की डायरेक्शन के अपोजिट, क्योंकि F is equal to electron के लिए क्या हो जाएगा, माइनस ई ई वेक्टर हो जाएगा। अगर आपको वेक्टर फॉर्म में लिखें तो माइनस ई ई वेक्टर, तो यहाँ पे मतलब जो ई वेक्टर की डायरेक्शन है उसके अपोजिट डायरेक्शन में इस पे इलेक्ट्रिक फोर्स वर्क करेगा। तो तभी मैंने कहा है ई वेक्टर की डायरेक्शन तो क्या है, प्लस टू माइनस है, तो जो इस पे इलेक्ट्रिक फोर्स वर्क करेगा वो ऊपर की ओर इस पे अप्लाई हो जाएगा अपवर्ड डायरेक्शन में। ठीक है, और एक फोर्स इस पे और लगेगा, वो देखो वो फोर्स कौन सा है, वो फोर्स है आपके पास ग्रेविटेशनल फोर्स, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास होता है और अगर आपने ऐसे प्लेस किया हुआ है तो ये डाउनवर्ड क्या होगा, अप्लाई होगा फोर्स इस पे।
तो अब देखो थ्योरी थ्योरेटिकल तरीके में क्या लिखा हुआ है कि according to the diagram an electron is placed in an uniform electric field E vector E vector में प्लेस किया हुआ है। Then there will work two forces on electron इस इलेक्ट्रॉन पे दो फोर्स क्या करेंगे, वर्क करेंगे। फ़र्स्ट क्या होगा, इलेक्ट्रिक फोर्स होगा जिसकी डायरेक्शन अपवर्ड होगी, और सेकंड क्या होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स होगा जिसकी डायरेक्शन क्या होगी, डाउनवर्ड हो जाएगी। ठीक है, for balanced condition of electron, electron की बैलेंस्ड कंडीशन के लिए क्या हो जाएगा, नेट फोर्स उस पर जीरो हो जाएगा। तो नेट फोर्स जीरो होने का मतलब देखो दो फोर्स अपोजिट वर्क कर रहे हैं, तो नेट फोर्स किसी ऑब्जेक्ट पे जीरो कब होता है, जब ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स बिल्कुल इक्वल हो, मतलब ट्वेंटी न्यूटन का ऊपर लग रहा है, ट्वेंटी का नीचे लगे, तो नेट फोर्स जीरो तब होता है जब दोनों फोर्सेज की वैल्यू क्या हो, सेम हो। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है कि दोनों फोर्सेज की वैल्यू सेम रख दी, और आपको निकालना क्या है, यहाँ से ई की वैल्यू निकालनी है, तो इस स्मॉल ई को क्या करो, अपॉन में ले जाओ। अब इन सब की वैल्यू आपको क्वेश्चन है गिवन है, M E mass of electron हो गया, जी की वैल्यू टेन हो जाएगी और स्मॉल ई की वैल्यू यहाँ पे one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास ये वाला आंसर आ जाएगा, और इसकी यूनिट होती है न्यूटन पर कूलम। दूसरी यूनिट आपको बताई थी वोल्ट पर मीटर, जो आपने थर्ड चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, लेकिन आपको याद रखनी है। तो ये आपके पास electric field की वैल्यू आ जाएगी। अब नेक्स्ट देखो आता है आपके पास कि the force acting between two charges placed in free space is F, कि कोई भी दो चार्जेस हैं उनको प्लेस किया हुआ आपने फ्री स्पेस में, तो उनके बीच एफ फोर्स वर्क कर रहा है। If a brass plate, brass क्या होता है, पीतल होता है, पीतल को अपने ब्रास बोल देते हैं। तो brass plate is now put in the region between the charges, यानी कि अब आपने पहले तो आपने दो चार्ज रख रखे थे, किसमें रख रखे थे, एयर में रख रखे थे। अब आपने इनके बीच क्या कर दिया, एक ब्रास प्लेट, मतलब पीतल की प्लेट यहाँ पे प्लेस कर दी, ब्रास प्लेट, तो यानी आपने यहाँ पे मीडियम प्लेस कर दिया। Then what is the value of force, कि अब उनके बीच जो फोर्स होगा उसकी वैल्यू क्या होगी। तो आपको पता है कि जब अपने मीडियम प्लेस करते हैं तो जो फोर्स की वैल्यू है वो एप्सिलॉन आर टाइम्स कम हो जाती है, यानी एफ मीडियम जो होता है वो एफ अपॉन एप्सिलॉन आर हो जाता है। अब जो ब्रास प्लेट है वो एक कंडक्टर, और कंडक्टर के लिए एप्सिलॉन आर की वैल्यू इनफाइनाइट होती है, ये डिफाइन की हुई है बुक में, आप देख सकते हो, एक टेबल में इसकी वैल्यू दी हुई है, और कंडक्टर के लिए इसकी वैल्यू इनफाइनाइट होती है, ठीक है। तो कंडक्टर के लिए इनफाइनाइट है तो एप्सिलॉन आर की वैल्यू इनफाइनाइट रखो तो फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो। तो जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आ जाए, और एक बार बोर्ड में एक क्वेश्चन आया हुआ है कि अगर अपने दो चार्जेस के बिटवीन एक क्या रखें, कंडक्टिंग मीडियम रख दें, कोई कंडक्टर रख दें या कंडक्टिंग मीडियम रख दें, तो उनके बिटवीन फोर्स कितना रह जाएगा। तो जब भी आप कंडक्टिंग मीडियम रखोगे तो याद रख लो कंडक्टिंग मीडियम के लिए एप्सिलॉन आर इनफाइनाइट होता है, तो फोर्स हमेशा जीरो हो जाएगा। फोर्स की वैल्यू क्या होगी, हमेशा जीरो हो जाएगी, आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, name the experiment with which quantum nature of charge was established, यानी कि जिससे अपने को पता लगा क्वांटम नेचर चार्ज की, वो एक्सपेरिमेंट का नाम बताओ। तो आपके ओनली नाम ही दिया हुआ है और वो नाम आपने पढ़ा भी था जब चैप्टर कर रहे थे, Millikan oil drop experiment. Millikan ने ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट किया, मिलिकन साइंटिस्ट का नाम है। तो उसने इससे क्या बताया कि जो इलेक्ट्रो चार्ज होता है उसकी मिनिमम वैल्यू इलेक्ट्रॉन के चार्ज के इक्वल होती है, मतलब 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन के इक्वल होती है, जिसको अपने वन क्वांटा ऑफ चार्ज कह देते हैं। ठीक है, तो वो वैल्यू पता किससे चली थी, मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट से। अब था क्या ये आपके नहीं है डिटेल में। Next thirteen question, write the condition for an ideal electric dipole. Ideal electric dipole की कंडीशन लिखो। तो ये भी क्वेश्चन अपने बुक में नहीं है डायरेक्ट। तो देखो कंडीशन होती क्या है कि जो मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज है, मतलब चार्जेस की वैल्यू है वो तो बहुत बड़ी होनी चाहिए। अब देखो डाइपोल था क्या कि दो इक्वल और अपोजिट चार्ज अपने क्या करें, एक डिस्टेंस पे रख दें, एक प्लस क्यू चार्ज हो और दूसरा कौन सा चार्ज हो, माइनस क्यू चार्ज हो, और जो बीच की डिस्टेंस आप लेते हो इनके वो टू ए लेते हो। तो अब डाइपोल की कंडीशन ये होती है, आप याद रख लो कि ये जो चार्जेज है इनकी वैल्यू बहुत ही हाई होनी चाहिए और जो टू ए है बीच की डिस्टेंस है ये बहुत ही कम होनी चाहिए आपके लिए, ठीक है, बहुत ही लेस होनी चाहिए इसकी वैल्यू। तो distance two A should be very small, charges should be high and distance should be very small, दोनों के बीच डिस्टेंस क्या होनी चाहिए, स्मॉल होनी चाहिए। तो इसको ऐसे कैसे याद रखना है। फोर्टीन क्वेश्चन देखो, give the example of a particle which has zero rest mass and zero charge. कि कोई ऐसा पार्टिकल का एग्जांपल दो जिस पे जीरो रेस्ट मास हो उसका और जीरो ही चार्ज हो। रेस्ट मास मतलब जब वो स्टेबल है, एक जगह पे रुका हुआ, उसका जो मास है। देखो आपको पता है आइंस्टीन ने बताया था कि जब मास होता है वो वेलोसिटी के साथ चेंज हो जाता है। तो उसने जो बिल्कुल स्टेबल कंडीशन में अगर कोई ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है तो उसके मास को उसने रेस्ट मास कहा था। तो कोई एक ऐसा पार्टिकल जिसका रेस्ट मास और चार्ज क्या हो, जीरो हो, तो वो क्या होता है, फोटोन होता है। केमिस्ट्री में आपने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ा होगा, वहाँ पे फोटोन आता है। तो फोटोन एक ऐसा पार्टिकल होता है जो एनर्जी का पैकेट होता है, जिस पे क्या होता है, जिसका मास भी अपने रेस्ट मास जीरो मानते हैं और चार्ज भी इस पे क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, ओनली एनर्जी होती है इसमें। नेक्स्ट सिक्सटीन क्वेश्चन कि write the charge on nucleus seven N fourteen in coulomb. यानी कि सेवन एन फोर्टीन क्या है, यहाँ पे नाइट्रोजन एटम आपको गिवन है कि नाइट्रोजन आपको गिवन है, तो नाइट्रोजन पे जो चार्ज है वो कूलम में निकालो और किस पे, न्यूक्लियस पे चार्ज निकालो इसके। तो देखो लिखा हुआ है कि because charge on nucleus is due to proton. आपको पता है न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, तो जो चार्ज होता है वो ओनली प्रोटॉन पे होता है, न्यूट्रॉन क्या होते हैं, अनचार्ज पार्टिकल है, इन पे कोई चार्ज नहीं होता।
तो जो प्रोटॉन पे चार्ज होगा वही क्या होगा, न्यूक्लियस पे चार्ज होगा, क्योंकि न्यूक्लियस में चार्ज किसके कारण होता है, प्रोटॉन। तो पहले अपने देखते हैं कि इसके, इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं। तो देखो ये सिंबल क्या अपने को दिखा रहा है, इस सिंबल का अर्थ है ये जो नीचे लिखा हुआ है सेवन, ये तो होता है इसका एटॉमिक नंबर, यानी जिसको जेड से अपने शो कर देते हैं एटॉमिक नंबर, जो इसका पीरियोडिक टेबल में नंबर आता है तो वो होता है सेवन। और ये क्या होता है, जो एटॉमिक नंबर होता है इसके नंबर के इक्वली इसमें क्या होते हैं, प्रोटॉन होते हैं। क्या होता है, प्रोटॉन। तो इसमें प्रोटॉन कितने हो जाएंगे, सेवन। और जो ऊपर फोर्टीन लिखा हुआ है इसको अपने इसका एटॉमिक मास बोल देते हैं, और ये एटॉमिक मास किसके इक्वल होता है, न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन, इन दोनों के नंबर के इक्वल होता है। मतलब अब आपसे पूछ लें भी इसमें न्यूट्रॉन कितने हैं, तो इन दोनों को माइनस कर दो, क्योंकि प्रोटॉन तो सात हैं और टोटल न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन फोर्टीन है, तो प्रोटॉन इसमें फोर्टीन माइनस सेवन यानी सेवन आ जाएंगे। तो अपने तो प्रोटॉन निकालने हैं तो प्रोटॉन अपने को पता लगे भी कितने हैं, सात। अब आपको पता है एक प्रोटॉन पे इतना चार्ज होता है तो सात प्रोटॉन पे कितना होगा, इसको मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई करने पर आपके पास ये वाला आंसर आ जाएगा। तो ये तो थे वो क्वेश्चंस जो आप खुद नहीं कर सकते थे या आपको डाउट आ सकते थे। अब मैं एक बार वो क्वेश्चन थोड़े-थोड़े आपको बता देता हूँ जो आप खुद कर सकते हो। तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करता हूँ कि ये जो सारे क्वेश्चंस हैं वेरी शॉर्ट आंसर तक, उनको आप अपनी जो नोटबुक जिसमें आप नोट्स बना रहे हो नोट करते चलो। तो अपने देखो बुक में देखते हैं क्वेश्चंस जो जो बच गए हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन इसमें है कि दो आइडेंटिकल चार्ज हैं, बीच का सेपरेशन डिस्टेंस दी हुई है आपको, फोर्स दिया हुआ है और चार्ज की वैल्यू पूछी है। तो ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल सेम आप कर चुके हो आज, तो बिल्कुल उसी तरीके से करना। क्यू स्क्वायर की वैल्यू आपके पास आ जाएगी और क्यू की वैल्यू आपको अंडर रूट करके निकालनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the force acting between two charges is eight newton. यहाँ पे एट न्यूटन ना होके यहाँ पे एफ न्यूटन है, क्योंकि आपको देखो आंसर एफ है तो यहाँ पे काट के आप इसको एफ न्यूटन कर लेना, ठीक है। एफ न्यूटन गिवन है आपको। तो अब आपने क्या कर दिया, if the separation between them is tripled, यानी उनके बीच की जो सेपरेशन है उसको ट्रिपल कर दिया, यानी पहले जो डिस्टेंस मान रहे थे आप दोनों के बिटवीन वो आर एज्यूम कर रहे थे, तो अब कितनी कर दी, थ्री are कर दी। तो फोर्स उनके बीच क्या होगा, तो फोर्स क्या होता है, इस डिस्टेंस के इनवर्सली स्क्वायर के इक्वल होता है, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा यानी एफ अपॉन नाइन इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है the to give the charge, आपको चार्ज की वैल्यू गिवन है, इतना चार्ज आप किसी ऑब्जेक्ट को देना चाहते हो तो how many electrons are to be removed. तो एफ आपको बताया था कि Q is equal to N E formula होता है, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको निकालने हैं, तो इसमें थ्री पॉइंट समथिंग आंसर आएगा, मतलब जो पूरा पूरा आंसर है वो थ्री आ जाएगा। एन आपको निकालना है, क्यू आपको गिवन है ये चार्ज, और ई की वैल्यू आपको पता है one point six into ten की power minus nineteen. Fourth question हो गया था, फिफ्थ क्वेश्चन भी कर लिया था आपने। अब नेक्स्ट देखो सिक्स्थ क्वेश्चन।
सिक्स क्वेश्चन क्या है कि on putting a glass plate in between two charges the electrostatic force between them as compare to earlier is, कि दोनों, दो अपने चार्जेस के बिटवीन क्या कर दें, एक ग्लास प्लेट रख दें। मतलब आपने अब क्या कर दिया, एक मीडियम प्लेस कर दिया। तो मैंने आपको बताया कि हाईएस्ट फोर्स किसमें होता है, एयर या वैक्यूम में होता है। बाकी सारे मीडियम प्लेस करने से फोर्स की वैल्यू क्या होगी, हमेशा डिक्रीज होगी। इसको अपने माइंड में बिठा लो। तो अब क्या हो जाएगी, लेस हो जाएगी पहले की कंपैरिजन में, अगर आपने यहाँ पे ग्लास प्लेट रख दी। और अगर यहाँ पे आपने क्या कर दें, कोई कंडक्टर मीडियम रख दें तो फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा। नेक्स्ट है कि the dipole moment of H C L molecule is, dipole moment यानी पी की वैल्यू गिवन है आपको, और आपको कहा रखा है कि उनके बीच का सेपरेशन कितना है। तो P is equal to आपसे, आपको पता है Q into two A होता है। और एच सी एल में देखो क्या होता है, आपको एग्जांपल दिया था, एच सी एल में जो चार्ज होता है ये Q, ये E के इक्वल होगा। E के इक्वल क्यों, क्योंकि H तो पॉजिटिव होता है और सी एल क्या होता है नेगेटिव, तो यानी प्लस, प्लस वन और माइनस वन इस पे चार्ज हो जाएंगे, तो प्लस ई और माइनस ई इस पे चार्ज होंगे। तो Q की वैल्यू ई पुट करो और आपसे टू ए की वैल्यू पूछी हुई है, तो two A is equal to P upon E हो जाएगा। तो P की वैल्यू पता आपको, E की वैल्यू one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, तो इससे आप कर सकते हो। फिर नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन अपने हो गया था। नाइन्थ क्वेश्चन देखो क्या है, नाइन्थ क्वेश्चन भी अपने कर लिया था। टेंथ देखो कि on placing dipole in a uniform electric field it is acted upon by A, यानी कि जब आप किसी डाइपोल को एक यूनिफॉर्म electric field में प्लेस करते हो तो क्या होता है, उस पर टॉर्क लगता है, उस पर ओनली फोर्स लगता है, बोथ फोर्स एंड टॉर्क लगता है, या फिर उस पर क्या लगता है, नीदर फोर्स नॉर टॉर्क। तो आपको मैंने बताया था कि फोर्स तो उस पर अप्लाई होता है, लेकिन नेट फोर्स उस पर क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, ठीक है ना। नेट फोर्स उस पर क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो मतलब उस पर वर्क क्या करता है, ओनली टॉर्क वर्क करता है। नेट फोर्स उस पर क्या होता है, जीरो के इक्वल होता है। Next, for the torque to be maximum on a dipole placed in electric field angle between P and E, कि P और E के बिटवीन कितना एंगल होना चाहिए कि जो उसके, जो उस पर क्या लगे, टॉर्क लगे, उसकी वैल्यू क्या हो, मैक्सिमम। तो maximum tau is equal to P E sine theta, और साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू 90 डिग्री पर होती है, तो ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है an electron and proton are apart, यानी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन रखे हुए हैं कुछ डिस्टेंस पे, तो इस सिस्टम का डाइपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, ठीक है ना। आपसे पूछा हुआ है कि इस सिस्टम का डाइपोल मोमेंट क्या होगा, तो यहाँ पे आपको क्या है कि जो डिस्टेंस है उनके भी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे चार्ज क्या होता है, चार्ज आपको पता है कि कितना होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन इस पे चार्ज होता है। अब यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो आपको यूनिट एज्यूम करनी है। यहाँ पे आपकी बुक में ये मिस प्रिंट है, यूनिट डिस्टेंस एज्यूम करनी है तो one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा आपके पास। अब नेक्स्ट, क्योंकि आपको अपार्ट लिखा हुआ, अपार्ट अब कितनी डिस्टेंस पे है, बिना डिस्टेंस के तो आप क्या कर सकते हो, डाइपोल मोमेंट फाइंड ही नहीं कर सकते। P is equal to Q into two A आपको लगाना पड़ेगा फॉर्मूला। तो टू ए आपको यहाँ पे यूनिट डिस्टेंस लिखना था यहाँ पे इन्होंने, तो यूनिट डिस्टेंस आप मान के यहाँ पे वन रख के और इसको मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल दो। फिर नेक्स्ट है थर्टीन क्वेश्चन कि for the same distance from centre of the dipole the ratio of electric field at longitudinal and transverse position, कि अगर आ दोनों के लिए डिस्टेंस सेम हो किसी डाइपोल के सेंटर से तो लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसफर पोजीशन में electric field का रेशो क्या होगा। तो लॉन्गिट्यूडनल ये वाली कंडीशन होती है, इसमें देखो लॉन्गिट्यूडनल अपने फिजिक्स के हिसाब से ही इसको मानते हैं, बाकी सब्जेक्ट्स के अलग-अलग मानते हैं, लेकिन फिजिक्स में लॉन्गिट्यूडनल ये वाली डायरेक्शन होती है, मतलब एक्सियल पॉइंट मान सकते हो आप इसको, एक्सियल वाली जो मानी थी। क्योंकि वेव मोशन वाले चैप्टर में अपने क्या पढ़ते हैं कि वो वेव्स जिसमें क्या हो कि एक लाइन के अकॉर्डिंग वो मोशन करें, मतलब जैसे स्प्रिंग में होती है उनको लॉन्गिट्यूडनल वेव्स बोलते हैं, मतलब इनके पार्टिकल के जो वाइब्रेशंस होते हैं वो वेव की डायरेक्शन में ही होते हैं। तो इसको एक्सियल और ट्रांसवर्स क्या होती है जिसमें क्या हो परपेंडिकुलर वाइब्रेशंस हो, तो ट्रांसफर पोजीशन यहाँ पे जो इक्वेटर वाली पोजीशन थी वो हो जाएगी, ठीक है। तो देखो आपको पता है कि लॉन्गिट्यूडनल या एक्सियल पोजीशन में two K P upon R cube होता था और दूसरे में क्या हो जाता था K P upon R cube हो जाता, तो K P upon R cube से K P upon R cube cancel, तो दोनों का जो रेशो हो जाएगा वो यहाँ पे टू रेशो वन हो जाएगा, ये आंसर आ जाएगा इसका। तो यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स का मतलब है एक्सियल और इक्वेटोरियल पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन देखो, देखने में बड़ा लग रहा है लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि the force of attraction between five mu coulomb and minus five mu coulomb charge kept at some distance apart nine newton, यानी दो चार्जेस को आपने कुछ डिस्टेंस पे प्लेस कर दिया और उनके बीच जो फोर्स लग रहा है वो नाइन न्यूटन का। When the two charges are made to contact and then separated again, अब आप क्या किया, दोनों चार्जेस को कॉन्टैक्ट में लाए और फिर उन दोनों को उसी डिस्टेंस पे आपने प्लेस कर दिया at the same distance, then the force acting between them. तो देखो ऊपर वाले क्वेश्चन एक ऐसा अनइक्वल चार्ज वाला आया था, तो जब भी आप दो चार्जेस को कॉन्टैक्ट में रखोगे तो कंडक्शन मेथड से क्या होगा, चार्ज ट्रांसफर होगा। तो अब एक चार्ज प्लस फाइव और दूसरा माइनस फाइव है, तो नेट चार्ज इन पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो मतलब दोनों जो आपके दिए हुए हैं, स्फीयर दिए हुए हैं या ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं, उन पे नेट चार्ज ज़ीरो है तो उनके बिटवीन जो फोर्स क्या हो जाएगा, वो भी अब क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अगर मान लो एक चार्ज बड़ा होता, मान लो ये प्लस टेन होता और वो माइनस फाइव होता, तो यहाँ पे क्या होता, प्लस का फाइव बच जाता, वो फिर प्लस फाइव क्या होता, दोनों स्फीयर्स भी इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो जाता। अब पहले ही यहाँ पे नेट चार्ज ज़ीरो हो गया तो अब ये डिस्ट्रीब्यूट क्या होगा, दोनों पे ज़ीरो ही रहेगा, तो ज़ीरो चार्ज है तो फोर्स क्या हो जाएगा, ज़ीरो। फिफ्टीन क्वेश्चन अपने कर लिया। अब नेक्स्ट देखो very short answer type question पे अपने आते हैं। तो इसमें फ़र्स्ट और सेकंड क्वेश्चन करने वाला था, तो फ़र्स्ट क्वेश्चन क्या है, write down the value of one quantum of charge. तो वन क्वांटा क्या होता है, ई के इक्वल मतलब वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, इतना चार्ज होता है वन क्वांटा। अब नेक्स्ट है कि the electrostatic force between two proton separated by distance is F, यानी कि दो प्रोटॉन के बीच जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो क्या है, एफ है। If the protons are replaced by electrons what is the force. तो अब आपने पहले तो प्रोटॉन रखे हुए थे, इनके बीच जो फोर्स था वो एफ वर्क कर रहा था। अब प्रोटॉन हटा के आपने क्या प्लेस कर दिया वहाँ पे इलेक्ट्रॉन। तो अब बताओ, तो आपको पता है डिस्टेंस उतनी रख रहे हैं अपने, आर यहाँ पे थी, आर यहाँ पे रख रहे हैं, और चार्ज कितना होता है आपको पता है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे सेम चार्ज होता है, बस अपोजिट होता है। तो सेम चार्ज होता है तो एफ फोर्स होता है वो क्या होता है कि चार्ज पे डिपेंड करता है। अब चार्ज सेम रह रहा है तो फोर्स की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, सेम, मतलब कोई चेंज नहीं होगा फोर्स, फोर्स क्या रहेगा अब उस पर सेम रहेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अपना बचा था टेंथ क्वेश्चन है जो, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन क्या है, बाकी क्वेश्चन मैंने नोट्स में डिस्कस कर रखे हैं, अब मैं वो क्वेश्चन करवा रहा हूँ जो आपके ओनली बुक में यहाँ पे गिवन है। तो टेन नंबर क्वेश्चन देखो क्या है यहाँ पे कि the force acting between two charges placed in free space is F, यानी फ्री स्पेस में दो चार्जेस आपने प्लेस किए हुए हैं तो इनके बिटवीन जो फोर्स वर्क कर रहा है वो कितना है, एफ है। अब आपने ब्रास प्लेट रख दी, ब्रास प्लेट वाला ये तो किया हुआ था आपने, तो कर रखा है, तो अब उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें कौन सा बचा हुआ है, इलेवंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, सॉरी ट्वेल्थ आपको क्या लिखना है, डाइपोल मोमेंट की डेफिनेशन लिखनी है, तो ये लिखवाई हुई है। अब नेक्स्ट आइडियल कंडीशन ये वाला हो गया। अब नेक्स्ट है फोर्टीन क्वेश्चन भी आपने फोटोन आंसर किया था। फिर फिफ्टीन क्वेश्चन आता है कि on what the value of K depends in the expression one upon four pi epsilon naught for Coulomb's law, यानी कि जो के की वैल्यू है वो किस किस चीज़ पे डिपेंड करती है। तो आपको पता है के किस पे डिपेंड करता होता है, मीडियम पे, क्योंकि ये एप्सिलॉन not किस पे डिपेंड करता है, मीडियम पे, तो के की वैल्यू मीडियम पे डिपेंड करती है एक तो। अब देखो एक फैक्टर यहाँ पे और आता है, वो फैक्टर कौन सा है, आपको पता है के की जो वैल्यू होती है, के की जो यूनिट होती है वो यूनिट होती है newton into metre square upon में कूलाम स्क्वायर, ये होती है। अब अगर आपको कह दें भी ये तो वैल्यू इसकी किस किस में है, ऐसा यूनिट सिस्टम में है। अब आपको कह दें भी सीजीएस में निकाल लो, तो सीजीएस यूनिट सिस्टम में जब आप के की वैल्यू निकालोगे तो न्यूटन की वैल्यू भी चेंज हो जाती है, डाइन हो जाती है, मीटर सेंटीमीटर में आ जाता है और कूलम स्टेट कूलम में आ जाता है। तो मतलब सीजीएस अगर आप यूनिट सिस्टम में जाओगे तो यहाँ पे के की वैल्यू इस एस आई की इक्वल नहीं रहेगी, चेंज हो जाएगी। तो दो फैक्टर पे डिपेंड करेगी के की वैल्यू, एक तो मीडियम पे, दूसरा दूसरा क्या लिखोगे आप इसमें कि जो सिस्टम ऑफ यूनिट्स है उस पे डिपेंड करेगी, ठीक है ना, depends on system of units. 16 कर लिया था। 17 देखो question, on rubbing an ebonite rod with fur, fur मतलब जो कैट स्किन आपको बताया था वो फर ही होता है। It gets negatively charged why, यानी कि नेगेटिव चार्ज क्यों आता है एबोनाइट रॉड पे, तो वो उसका रीज़न बताओ आपको। तो रीज़न आपको मैंने पहले बता रखा है क्या क्यों आता है उस पर, क्योंकि जो फर के इलेक्ट्रॉन है वो इस एबोनाइट रॉड पे ट्रांसफर हो जाते हैं, तब क्या आता है उस पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है। Write the C G S and S I unit of charge, charge की सी जी एस और एस आई यूनिट, तो एस आई यूनिट तो कूलम्ब होती है और सी जी एस यूनिट क्या होती है, फ्रैंकलिन या स्टेट कूलम्ब इसको बोल देते हैं। What is the relation between them, तो रिलेशन क्या होता है, वन कूलम्ब जो होता है वो थ्री इंटू टेन की पावर सेवन स्टेट कूलम्ब के इक्वल आ जाती है इसकी वैल्यू, ठीक है, आपको बताया हुआ है ये भी। What an electro electro sorry what an electric dipole is in stable equilibrium in uniform electric field. तो स्टेबल इक्विलिब्रियम में कब होता है, जब एंगल क्या हो पी और ई के बिटवीन जीरो डिग्री का हो डाइपोल के लिए, ठीक है, बिल्कुल लास्ट वाला टॉपिक, बिल्कुल लास्ट लास्ट में। और what is the net force on electric dipole in uniform electric field, तो नेट फोर्स क्या होता है, एक फोर्स क्यू इस साइड वर्क करता है और दूसरा डाइपोल पे इस साइड वर्क करता है, तो नेट फोर्स क्या होता है, जीरो होता है। तो ये आपके थे आंसर एमसीक्यू के और वेरी शॉर्ट आंसर टाइप जो क्वेश्चन आपको किए हुए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो जो बनेगी उसमें अपने इसके न्यूमेरिकल्स discuss karenge, जो हार्ड हार्ड न्यूमेरिकल्स हैं, जो सिंपल फार्मूला बेस्ड हैं वो आप ट्राई करना, उसको मैं थोड़ा बता दूंगा बस, लेकिन एक्सप्लेन उनको ही करूंगा जो थोड़े हार्ड हैं, और बाकी अपने इसके जो प्रीवियस ईयर बोर्ड क्वेश्चंस हैं वो discuss karenge, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thank you, have a nice day.